हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? तो स्वागत करते हैं आपका अपने इस YouTube channel CUET UG Study Capital पर। और आज मैं बात करने वाला हूं CUET 2024 के सिलेबस के बारे में। सिलेबस CUET का जैसा कि आप सभी को पता है कि डिफाइन रहता है तीन सेक्शन में। एक लैंग्वेज का सिलेबस होता है, एक डोमेन का सिलेबस होता है, एक जनरल टेस्ट का सिलेबस होता है। यानी कि इसका एग्जाम पैटर्न ही यही है कि तीन सेक्शन में डिवाइड रहता है CUET का पूरा का पूरा एग्जाम, एक लैंग्वेज, एक डोमेन और एक जनरल टेस्ट में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इन सारे क्राइटेरियाज की, एग्जाम पैटर्न की, और मैं बात करूंगा कि क्या बदलाव आया है CUET के सिलेबस में 2023 के कंपैरिजन में 2024 में क्या नए बदलाव देखने को मिलेंगे इस बारी, आज हम उसकी बात करने वाले हैं। तो एक बारी मैं बता दूं आपको, अगर आप इस चैनल पर नए हैं CUET UG Study Capital को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि सारी की सारी अपडेट्स, हर एक छोटी से छोटी अपडेट, बड़ी से बड़ी अपडेट आपको CUET UG से रिलेटेड इस पे मिलने वाली है। आपको पता है कि स्टडी कैपिटल एक बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसकी एक छोटी branch CUET UG Study Capital आपको एक नए सिरे से, नए अपडेट्स के साथ में, नए अंदाज में हर एक क्लासेस वगैरह आपकी यहाँ पे नए तरीके से चलने वाली हैं। CUET UG को डेडिकेटेड करके ये चैनल है, तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आगे इस पे फर्दर इंफॉर्मेशन हम लोग आपको प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हाँ अगर पसंद आए तो। हालांकि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये सेशन, तो स्टार्ट से लेकर एंड तक बने रहिएगा इस वीडियो में। और आपको एक चीज ये जाननी है कि अगर किस तरीके से आप पांच दिनों के अंदर, सॉरी पांच महीनों के अंदर, आपके पास में पांच महीने बचे हुए प्रॉपर CUET के एग्जाम को, इस पांच महीने में आपकी क्या बेहतर स्ट्रेटजी रहने वाली है, अगर आपको जानना है तो आई बटन पे आप जाइएगा और उस पे जाके आप लोग बेहतर तरीके से समझ सकते हैं कि आपकी क्या पावरफुल स्ट्रेटजी रहने वाली है या होनी चाहिए CUET एग्जाम के लिए। ठीक है, आने वाले CUET 2024 के एग्जाम के लिए। इस बार बात करते हैं CUET के सिलेबस की, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा बता दें आपको कि CUET का एग्जाम कॉमनली तीन सेक्शन में होता है। पहला सेक्शन इसका लैंग्वेज का होता है, दूसरा सेक्शन आपका होता है डोमेन का, और तीसरा सेक्शन होता है जनरल टेस्ट का। क्या भाई, जनरल टेस्ट का। मैं बता दूं आपको, जब आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट होते हैं या ट्वेल्थ ड्रॉपर स्टूडेंट होते हैं तो आपके मन में एक क्वेश्चन होता है कि सर ये डोमेन क्या होता है, लैंग्वेज क्या होता है, बहुत नई नई चीजें आपको मिलती हैं। तो मैं बता दूं CUET के एग्जाम में जो लैंग्वेज का सेक्शन होता है इसमें आपको 33 लैंग्वेजेस होती हैं, जिसमें से आपके पास में 13 इंडियन और 20 आपके फॉरेन लैंग्वेजेस मिलते हैं, जिसमें आपको एक लैंग्वेज सेलेक्ट करना होता है। अब डिपेंड करता है कि आपकी कौन सी यूनिवर्सिटी टारगेट कर रहे हो, उस यूनिवर्सिटी के बेसिस पे अगर वो लैंग्वेज का डिमांड कर रहा है तो आपको उसका एग्जाम देना पड़ेगा। आप डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में से उस यूनिवर्सिटी के हिसाब से वो क्या चाहती है आप वो लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तैंतीस लैंग्वेजेस होते हैं, आप उसमें से कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हो। कई सारे, चूंकि यूनिवर्सिटी है तो फॉरेन स्टूडेंट भी आते हैं, इंडियन स्टूडेंट भी होते हैं। इंडियन स्टूडेंट के लिए इंडियन लैंग्वेज, फॉरेन स्टूडेंट के लिए फॉरेन लैंग्वेज, ठीक है। हाँ, अब देखिए डोमेन में क्या है आपके पास में, डोमेन आपका वही होता है जो आपके सब्जेक्ट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, अगर आप ट्वेल्थ में मैथ्स मैथ्स से रहे तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़े होंगे, अगर आप बायो से हैं तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पढ़े होंगे, कॉमर्स के हैं तो आप अकाउंटेंसी बिजनेस स्टडीज और ECONOMICS पढ़े होंगे, आर्ट्स के हैं तो आप HISTORY GEOGRAPHY POLITICAL SCIENCE ECONOMICS, ये सारे डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़े होंगे। तो यही जो आपके सब्जेक्ट रहे हैं ट्वेल्थ के सिलेबस में, वही आपका यहाँ पे डोमेन बन जाता है, ठीक है। तो डोमेन के एग्जाम में आपका पूरा का पूरा क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस रहता है। और ये नया आपको मिलता है जनरल टेस्ट। जनरल टेस्ट में क्या होता है, ये सारी चीजें आपकी नहीं होती है, आपको ट्वेल्थ तक पढ़ाया नहीं जाता है, ऐसा आपको लगता है। हालांकि ये आपके पास में पूरा का पूरा आपका सिलेबस ही होता है, इसमें आपकी मेंटल एबिलिटी होती है, जनरल नॉलेज होता है, जनरल साइंस होता है, रीजनिंग होती है, एनालिटिकल रीजनिंग होती है, ये सारे पोर्शन आपके जनरल टेस्ट में इंक्लूडेड रहते हैं, ठीक है। आगे अगर बात करें हम डोमेन की, चूंकि देखो सिलेबस में कोई बदलाव होता है तो आपके लैंग्वेज के पोर्शन में और जनरल टेस्ट के पोर्शन में नहीं होता है, डोमेन में होता है। कई लोग लगातार वीडियोस बना के कह रहे हैं कि सर सिलेबस में क्या बदलाव आया है, नया बदलाव आया है, ऐसे कह के अपने वीडियोस का थंबनेल एकदम बढ़िया से बना देंगे कि सिलेबस बदल गया। अब क्या बदल गया सिलेबस वो वो नहीं बताने वाले हैं बात को, अब वो घुमा फिरा के बातें कर रहे हैं, तो हम घुमा फिरा के बातें नहीं करने वाले हैं, क्लियर बातें करने वाले हैं कि डोमेन में क्या परिवर्तन हुआ है। चलिए पहली चीज तो बात करते हैं उस अफवाह की कि जो बच्चे कह रहे हैं कि क्या सर एनसीईआरटी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है या आपके जो डिलेटेड टॉपिक्स हैं वो भी CUET से डिलीट हो गए हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं ये बात एकदम गलत है। आपका जो भी क्लास ट्वेल्थ का, चूंकि देखो माउथ टू माउथ ये चल रहा है कि क्लास ट्वेल्थ का ही सिलेबस CUET 2024 में पूछा जा रहा है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये नहीं है, ये गलत इंफॉर्मेशन भी है। क्यों गलत इंफॉर्मेशन है कि क्लास ट्वेल्थ का ही सिलेबस नहीं पूछा जा रहा है। क्लास ट्वेल्थ में सीबीएसई ने कई सारे टॉपिक डिलीट करके रखे हैं, जो डिलीटेड टॉपिक है वो भी पूछा जा रहा है CUET 2024 के एग्जाम में, ठीक है। तो आपके पास में जो एनसीईआरटी का सिलेबस है, जो आपकी पुरानी एनसीईआरटी का सिलेबस है ना, वो पूरा का पूरा सिलेबस पूछा जा रहा है CUET के एग्जाम में। फॉर एग्जाम्पल मैं फिजिक्स का ट्यूटर हूं, टीचर हूं, तो मैं उसकी रिगार्डिंग आपको अगर बताऊं तो जैसे आप अगर कैपेसिटर पढ़ रहे हैं तो वहां पे आपके पास में कैपेसिटर में डबल प्लेट का होता है, ठीक है, उसके बीच में डायइलेक्ट्रिक डायइलेक्ट्रिक प्लेट आती है, ठीक है। तो इन सब चीजों में क्या होता है कि आप लोग समझते हैं वहां पे कि ये सिलेबस में नहीं है तो हमें पढ़ना नहीं है। नहीं, आपको पढ़ना है। क्यों? क्योंकि वो डिलीटेड सीबीएसई के द्वारा है क्लास ट्वेल्थ के लिए, CUET ने डिलीट नहीं किया है, तो CUET में आपको पढ़ना होगा। तो ये आप बच के रहिएगा। मतलब आपकी पूरी की पूरी प्रॉपर एनसीईआरटी अगर आप सिलेबस से समझ रहे हैं तो एनसीईआरटी को समझिए, एनसीईआरटी से आपकी सारी चीजें आने वाली है। लेकिन अब एक चीज यहाँ पे ये भी गलत समझ लेते हैं लोग कि मुझे एनसीईआरटी पढ़ना है। नहीं, एनसीईआरटी का सिलेबस इंपॉर्टेंट है। अगर मैं कह रहा हूं कि मैथमेटिक्स में आपका एनसीईआरटी का सिलेबस, इसका मतलब आपको एनसीईआरटी का नहीं पढ़ना है पूरा भाई।
आप सेलेक्ट करो अपने हिसाब से, नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ाओ। एनसीईआरटी अगर आप मैथ की पढ़ने जाओगे तो वो सफिशिएंट नहीं है CUET के एग्जाम के लिए, आपको जरूर आरडी शर्मा सॉल्व करना पड़ेगा, आपको number of questions extra solve करने पड़ेंगे, आपको पीवाईक्यूज एक्स्ट्रा लगा, लगाने पड़ेंगे, तो सफिशिएंट नहीं माना जाएगा एनसीईआरटी, ठीक है। तो एनसीईआरटी का सिलेबस आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ये आप ध्यान में रखिएगा। और एक बात मैं बता दूं आपको, मत ढूंढो भाई एनसीईआरटी वगैरह मत ढूंढो कि आपका सिलेबस कहाँ है कहाँ नहीं है। आपको मैं तरीका बताता हूं, आप क्या करिए, जाइए C U E T dot Samarth dot A C dot in पे, ठीक है, ये आपकी वेबसाइट का नाम है। इस वेबसाइट पे क्लिक करिए। जैसे आप वेबसाइट पे जाते हैं वहां पे आपको सिलेबस का पोर्शन दिखता है। सिलेबस के पोर्शन पे जाके आपको लैंग्वेज का भी सिलेबस मिलेगा, डोमेन का भी सिलेबस मिलेगा और जनरल टेस्ट का भी सिलेबस मिलेगा। डोमेन में कई सारे वहां पे HISTORY, GEOGRAPHY, POLITICAL SCIENCE, accountancy, business studies, ECONOMICS, physics, chemistry, math, biology, agriculture, सब के सब सिलेबस वहां पे इंक्लूडेड रखे गए हैं। वहां पे मार्किंग स्कीम भी बताई गई है कि भाई हम 50 क्वेश्चन देंगे, 40 क्वेश्चन आपको करने रहेंगे, 200 मार्क्स के टोटल क्वेश्चन रहेंगे, सब कुछ वहां पे आपको लिखा गया है, बताया गया है, पेपर पैटर्न समझाया गया है। इस वजह से वहां पे आपको क्लियर इन्फॉर्मेशन जहां पे आपको मिल रही है वहां से आप ऑफिशियल वेबसाइट प्रेफर करिए या एक ऐसे चैनल को चूज कर लीजिए, सेलेक्ट कर लीजिए जो आपको ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन पहुंचा रहा है। उन ऐसे चैनल पर, बड़े चैनल के बड़े नंबर ऑफ सब्सक्राइबर देख के आप वहां पे मत पहुंच जाइए कि भाई ये तो चैनल बड़ा है, ये हमको ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दे रहा, वही आपको गुमराह कर रहे हैं। जो नंबर ऑफ सब्सक्राइबर बड़े बड़े दिखा के आपको ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन देने की झूठी बातें कर रहे हैं, वही आपको गुमराह कर रहे हैं, उनसे बचिएगा। जो आपको करेक्ट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे वहां पे विश्वास रखिए, उनके साथ पकड़ लीजिए और अंत तक उसका साथ बना के रखिए, पकड़े रहिए। और हम लोग आपको बता रहे हैं, अगर आप Study Capital के इस परिवार के साथ जुड़ते हैं तो अंततः हम आपके साथ रहेंगे और आपको काउंसलिंग में भी मदद करेंगे। डेफिनेटली ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन तो लगातार पहुंचा ही रहे हैं। आपको पता है कि Study Capital पे लगातार हम लोग ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दिए हैं और उसी से रिलेटेड, क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिस हो रही थी या मिस नहीं, आ, कई सारे डाइवर्स इंफॉर्मेशन हो जा रही थी जो हम वहां पे नहीं अवेलेबल करा पा रहे थे मेन चैनल पे। इस वजह से एक ऑथेंटिक UG की इंफॉर्मेशन देने के लिए हमने CUET UG Study Capital का निर्माण किया है, एक नए चैनल का निर्माण किया है, जहां पे हम लोग आपको ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन UG से रिलेटेड देने वाले हैं, चाहे वो बीएससी के हो, चाहे वो BCom के हो, चाहे वो बीटेक के हो, चाहे वो BA के हो, सब इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिलने वाली है, ठीक है। तो इस वीडियो में मेन हमारा पर्सपेक्टिव यही था सिलेबस को लेकर बात करना, और हमने वो बात कर ली है कि आपका एनसीईआरटी का सिलेबस इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सिलेबस कहां मिलेगा आपको, आप जाके देख सकते हैं, आपकी अपनी एनसीईआरटी बुक को देखिए या C U E T dot Samarth dot A C dot in की वेबसाइट पर जाके प्रेफर करिए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Wish you all the very best. पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं आपसे ऐसे किसी अगली वीडियो में। Bye bye.